Good morning, I am Rahul, your welcome on my channel. आज है 17 अक्टूबर 2024 और हम आज देखेंगे आज के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर। तो पहला करंट अफेयर है centre increases MSP for rabi crops for 2025-26 wheat मतलब गेहूँ सी सिक्स परसेंट हाइक, छः परसेंट गेहूँ में वृद्धि की गई है गेहूँ के प्राइस में, ठीक है। एमएसपी में बेसिकली 14 क्रॉप्स आते हैं खरीफ के, छः आते हैं रावी के, ठीक है। तो इसमें सिक्स, सिक्स क्रॉप के रेट बढ़ाए गए हैं, ठीक है, प्राइस बढ़ाए गए, एमएसपी बढ़ाया गया है। MSP means minimum support price. और दो अदर कमर्शियल क्रॉप हैं, ठीक है, और एक शुगर केन है, तो कुल मिला के तेईस होते हैं, ठीक है। तेईस क्रॉप पे एमएसपी दी जाती है, तो ये ध्यान रखना। Twenty two plus one sugar cane है। अब इसमें देखो आ, क्या बढ़ाएं तो एक सौ पचास रुपये गेहूं के दाम में एमएसपी में बढ़ाया गया है और अब जाके हो गया है चौबीस सौ पच्चीस रुपये। किसके लिए? दो हज़ार पच्चीस और छब्बीस के लिए, ठीक है। और लास्ट ईयर बाईस सौ पच्चीस रुपये था, तो ये ध्यान रखना एक सौ पचास रुपये बढ़ाया गया है, चौबीस सौ पच्चीस रुपये पर क्विंटल हो गया है। एमएसपी बेसिकली हाई कौन बढ़ाता कौन है, अप्रूव्ड कौन करता है, तो cabinet committee on economic affair करता है, ठीक है। ये हाई लेवल कमेटी होती है जिसको चेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। इसमें अदर मिनिस्टर, कैबिनेट मिनिस्टर भी होते हैं। और ये रिकमेंडेशन कौन करता है? रिकमेंडेशन करता है commission for the agriculture cost and prices, C A C P करता है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंतर्गत आता है, ठीक है। कुछ और फैक्ट देखते हैं एमएसपी के रिलेटेड। तो एमएसपी बेसिकली उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में शुरू किया गया था, ठीक है। MSP was introduced for the first time by the central government in 1966 to 67, ठीक है। एमएसपी है क्या? तो ये मिनिमम सब मिनिमम प्राइस है for any crops that government consider as the remunerative for the farmers and hence the deserving of the support, ठीक है। फार्मर के सपोर्ट के लिए ये लाया जाता है एमएसपी, ठीक है। और ये सीजन के पहले लाया जाता है, यानी कि अब अब जब गेहूं का हम लोग बुआई करेंगे उससे पहले आ जाता है, ताकि वो मेंटेन रहे कि इतना ही इतना प्रोडक्शन होगा, ठीक है। किसान जिससे प्रोडक्शन कर सकें रेट को देख के, ठीक है, बो सकें गेहूं को, तो इसलिए। और देखते हैं कुछ इसके बारे में। तो इसमें तेईस क्रॉप मैंने बताया आता है, सेवन सीरियल्स आते हैं, उसमें बाजरा, वीट, मेज, पैडी वैली, रागी और ज्वार आते हैं। पांच दाल आते हैं, तूर, चना, मसूर, उड़द, मूंग, सेवन ऑयल सीड आते हैं, safflower, mustard, niger seed and soybean, groundnut, sesame and the sunflower. Four commercial crop आते हैं, raw jute, cotton, copra and the sugar cane. ठीक है, तो ये फैक्ट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे कई क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, मैंने लगभग सभी इसमें इंक्लूड कर दिया है, जैसा आपको पता होगा पढ़ रहे हो तो। दूसरा करंट अफेयर है, who has became the youngest person to climb all 14 peaks above the 8000 meters high. जो आठ हज़ार, आठ हज़ार मीटर यानी कि 8 किलोमीटर से ऊपर आए जो जो, अ, पीक, उसको कौन फतेह किया है, तो नीमा रिंजी शेरपा ने किया है। तो याद रखना ये नेपाल के हैं, ठीक है, 16 साल के हैं। नेक्स्ट देखते हैं third current affair, Indian army has introduce its first overhauled Bhishma tank, what is its name. तो उसका नाम क्या है, तो बेसिकली टी नाइन्टी है। ठीक है, यह जो है India's army main battle tank है सिंस 2003 से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, फोर पर देखते हैं, four current affairs, world migratory bird day 2024 कब सेलिब्रेट किया गया, तो 12 अक्टूबर को, ये भी याद रखना। नेक्स्ट चलते हैं पांचवा current affair, what is the India's rank in the global hunger index में रैंक क्या है इंडिया का, तो 105वां रैंक है 127 कंट्री में। ठीक है, भारत का स्कोर है 27.3 और भारत का कैटेगरी है सीरियस रेंज, तो ये ध्यान रखना। ये जो है वेल्थ हंगर लाइफ और कंसर्न वर्ल्ड वाइड मिलके ये, आ, रिलीज करते हैं। ठीक है, इसमें 4 पैरामीटर होते हैं, under nourishment, child stunting, child wasting, child mortality. ठीक है, तो ये फैक्ट याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पूछा जाएगा आपको। ठीक है, 6 पे चलते हैं, who is the author of the book title war. War book किसने लिखा है, जो कि न्यूज में है, बहुत न्यूज में है, तो ध्यान रखना। इसका नाम है बॉब वुडवर्ड ने लिखा है इसको। ठीक है, ये यूक्रेन वार पे लिखा गया है, तो ध्यान रखना। नेशनल डॉल्फिन डे ये 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेशनल डॉल्फिन बेसिकली जो इंडिया का ये डॉल्फिन जो है इंडियाज नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। ठीक है, ये फ्रेश वाटर स्पीसीज है और ये few river dolphin found in the world, कुछ नदियों में पाया जाता है जैसे कि गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना, कर्णफुली, सांगू रिवर सिस्टम्स और भारत, नेपाल, भारत और बांग्लादेश में पाया जाता है। इसका कुछ अदर नाम है जैसे blind dolphin, Ganges dolphin, Ganges susu, hihu and the side swimming dolphin and the South Asian river dolphin. ठीक है, इसका साइंटिफिक नेम है प्लांटानिस्टा गंगेटिका। ठीक है, तो इसको सब ध्यान रखना आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, who is the launch the multi target device Agnishastra in Gangtok Sikkim. तो किसने लॉन्च किया है लॉन्च? तो वो है जनरल उपेंद्र द्विवेदी। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं नाइन नंबर करंट अफेयर्स पर। Who is the Indian female cricketer जो इंडक्टेड हुआ है आईसीसी हॉल ऑफ फेम में? तो वो है नीतू डेविड। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। Then thank you very much, next मिलते हैं नेक्स्ट डे में। Okay, thank you.